Hello everyone, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ आज खाने में क्या क्या बनाई हूँ और आज की क्या खास रेसिपी है। चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ।
और हे फैमिली, मैं यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ लहसुन, अदरक, प्याज का पेस्ट। और पेस्ट अच्छे से फ्राई हो गया है तो इसमें मैं डाल देती हूँ टमाटर का पेस्ट। इस सिलबट्टे पे मैंने मसाला तैयार किया है तो ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। फिर मैं इसमें डालूँगी मसाला। तो देखिए टमाटर भी हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। पाँच मिनट बाद मैं जो है कि मसाला डाल दी हूँ। तो मसाले में हमारा गरम मसाला मिक्स है और बाकी धनिया पाउडर और मिर्चा पाउडर और हल्दी पाउडर मैं अलग से मिलाई हूँ। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ ताकि मसाला अच्छे से फ्राई हो जाएगा और जो है कि मसाले की कच्चापन निकल जाएगा। और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके और इसको अच्छे से चला दूँगी। और मसाले को मैं धीमी आंच पे फ्राई करती हूँ। किसी भी सब्ज़ी में मैं पहले मसाले को धीमी आंच पे फ्राई कर लेती हूँ। उसके बाद अब मैं सब्ज़ी में डाल दी राजमा और का, काली मूंग थी तो ये डाल दी मैं खड़ा मूंग। तो ये जो है कि ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और धीमी आंच पे जब हम कोई सब्ज़ी बनाते हैं तो उसका टेस्ट अलग आता है। तो देखिए यहाँ पे मैं इसे भी मिला दी हूँ और अब इसमें मैं डालूँगी नमक। तो अभी थोड़े और तेल का लेयर छोड़ देगा, फिर मैं डाल देती हूँ नमक। तो देखिए यहाँ पे मैं स्वाद अनुसार अब नमक डाल देती हूँ और इसको भी अच्छे से मिला दूँगी सब्जी में। और अच्छी तरह से जब नमक मिल जाएगा फिर इसमें मैं डालूँगी पानी। तो देखिए नमक हमारा जो है कि अच्छे से मिल गया है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ डेढ़ कप पानी। तो अब पानी डाल के और उसके बाद मैं इसे ढक दूँगी। तो देखिए यहाँ पे हमने पानी डाल दिया है और ढक करके और दस मिनट छोड़ दूँगी इसे। तो फाइनली जो है कि दस मिनट बाद मैं इसको खोल करके देख रही हूँ। तो अब मैं सब्जी जो है कि आधा पानी जला है और आधा ही समझिए कि रह गया है, तो इसको भी मैं जला दूँगी क्योंकि राजमा जो है कि थोड़ा सा सूखा सूखा रहता है तभी अच्छा लगता है खाने में। और दस मिनट बाद जो है कि देखिए फिर मैं खोली हूँ तो ये सब्जी हमारा हो गया है और मैं गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इसको ठंडा होने तक का इंतज़ार करती हूँ। तो फाइनली बीस मिनट बाद जो है कि मैं सब्जी खोली हूँ तो सब्जी हमारी बिल्कुल गाढ़ी हो गई है और देखिए कितना लाजवाब है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होगा जब देखने में अच्छा लग रहा है तो। तो और चावल बनाई हूँ राजमा के साथ खाने के लिए और रोटी। तो और अब चलिए मैं पतिदेव जी का और बाबू का दोनों का टिफ़िन पैक कर देती हूँ। तो यहाँ मैं पतिदेव जी के लिए टिफ़िन पैक कर रही हूँ। इनके लिए मैं रोटी बनाई हूँ क्योंकि इनको रोटी चाहिए लंच में ले जाने के लिए। और बाबू बोले कि मम्मी आज मैं चावल ले जाऊँगा, तो यहाँ पे मैं बाबू के लिए भी टिफ़िन पैक कर रही हूँ। तो बाबू को मैं चावल दूँगी और पतिदेव जी को रोटी। तो यहाँ पे मैं अब चलिए मैं फॉयल पेपर निकाल लेती हूँ पहले और बात करते रहती हूँ आप लोगों से, ताकि आप लोग भी बोर नहीं होंगे। और इसमें मैं रोटी पैक कर दी फॉयल पेपर में। फॉयल पेपर में रोटी पैक करने से ये होता है कि रोटी गर्म रहती है और सूखती भी नहीं है, क्योंकि अब ये मौसम ऐसा आ गया है ना कि रोटी कैसे भी रखो तो सूख ही जाता है। और पतिदेव जी की फाइनली टिफ़िन पैक कर दी और बाबू के लिए चावल रख दी और उनकी सब्ज़ी रख दी। और अब मैं इन दोनों लोगों का टिफ़िन अलग अलग रखना पड़ता है। अब बाबू का टिफ़िन मैं रख देती हूँ इनकी बैग में, चम्मच और जो है कि टिफ़िन और बोतल में पानी। और उसके बाद पतिदेव जी का बैग पैक करूँगी तो उसे भी दिखाऊँगी। तो देखिए यहाँ पे मैं रखी हूँ पतिदेव जी का टिफ़िन और इनके लिए भी बोतल में पानी भर के रखना होता है दोनों लोगों का। और सुबह इतना काम बढ़ जाता है। और यहाँ पे बाबू का सैनिटाइज़र छूट गया था तो इसे भी मैं रख देती हूँ, क्योंकि स्कूल में मास्क और सैनिटाइज़र दोनों अलाउ हो गया है फिर से। तो और देखिए यहाँ पे बाबू कैसे उछल कूद कर रहे हैं। <laughs> और जब ये कैमरे के सामने आते हैं तो कुछ ज़्यादा ही हरकत करना शुरू कर देते हैं। और फाइनली अब दोनों लोग जा रहे हैं स्कूल। तो देखिए पतिदेव जी दोनों बैग लिए हैं और बाबू जा रहे हैं, हाथ पकड़ के इनको ले जा रहे हैं। और बाबू आप लोगों से बाय कर रहे हैं।
और गाइज आशा करती हूँ कि आप लोगों को मेरा आज की राजमा रेसिपी आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर जाना। और हाँ, जो लोग नए हैं वो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि हमारे वीडियो का एक एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए और आप हमारी हर वीडियो का आनंद ले सके। Take care, bye bye, love you all guys.